14 सितंबर को अलीगढ़ में स्थापित होने जा रहा है Raja Mahendra Pratap सिंह विश्वविद्यालय। वहीं पीएम Modi करेंगे शिलान्यास। नमस्कार, मैं हूं अतुल यादव और आप देख रहे हैं news10india. खबरों में आगे बढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं। यूपी में पीएम Modi पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी को इलेक्शन में हराने वाला जाट राजा के नाम पर विश्वविद्यालय की नींव रखेंगे। पीएम Modi 14 सितंबर को Raja Mahendra Pratap सिंह के नाम पर विश्वविद्यालय की नींव रखेंगे। वहीं कयास लगाया जा रहा है कि यूपी चुनाव में पहले जाटों को संतुष्ट कराने का प्रयास किया जा रहा है। आपको बता दें, किसान आंदोलन की वजह से इस बार पश्चिमी यूपी में भाजपा के विरोध में माहौल बन रहा है। यहां जाटों की बड़ी आबादी है। वहीं पश्चिमी यूपी में 150 विधानसभा सीटें हैं, जिनमें से 120 सीटों पर जाट वोट बड़ा उलटफेर करने की ताकत रखता है। यह फैसला तभी लिया गया जब किसान आंदोलन के माध्यम से जाट और मुसलमानों को एक साथ आते देखा गया और अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं। आपको बता दें कि साल 2013 में मुजफ्फरनगर में दंगे हुए थे और उस वक्त इन दोनों के बीच में दूरियां आ गई थी, जिसका फायदा भाजपा को भी मिला था। जाट पूरी तरह बीजेपी के पक्ष में दिखाई दिया था। वहीं बात करें Raja Mahendra Pratap सिंह के, जिनके नाम पर यूनिवर्सिटी की नींव रखी जानी है। इनका जन्म 1 दिसंबर 1886 को मुरसान नरेश राजा बहादुर घनश्याम सिंह के यहाँ हुआ था। सन उन्नीस में उन्होंने लोकसभा चुनाव में मथुरा सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ा था और भारी मतों से जीत दर्ज की थी। वहीं उनके सामने अटल बिहारी वाजपेयी थे, जो जनसंघ के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे, जहां उन्हें बुरी तरह हार का सामना करना पड़ा था। भाजपा की यूपी इकाई ने बीते मंगलवार को ट्वीट कर बताया, अफगानिस्तान में भारत के अंतरिम सरकार का गठन ऐलान, ऐलान करने वाले Raja Mahendra Pratap सिंह के नाम से यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी। बता दें, सन 1915 में राजा ने ब्रिटिश सरकार का विरोध किया था और अंतरिम सरकार बनाने का ऐलान किया था। वहीं भाजपा का यह कहना है कि उन्होंने Aligarh Muslim University को जमीन दान की थी, लेकिन उन्हें इसका सम्मान नहीं दिया गया है। वहीं 2019 में सीएम Yogi ने कहा था कि वह Raja Mahendra Pratap के नाम पर राज्य का विश्वविद्यालय बनाएंगे। बता दें, महेंद्र प्रताप अपने इलाके में आर्य पेशवा के नाम से जाने जाते थे। उन्होंने एक सेना बनाई थी जिसका नाम आजाद हिंद फौज था। यह आजाद हिंद फौज वह नहीं है जिसे नेताजी सुभाष ने बनाया था। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।